नमस्कार, MP का रिपोर्ट कार्ड में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। 2024 यानी अगले साल लोकतंत्र का महापर्व है। देश में होगा सबसे बड़ा चुनाव, आम चुनाव, जनरल इलेक्शन, और तमाम पार्टियों की धड़कनें अब धीरे धीरे तेज होने लगी हैं। काम के दावे तो खूब किए जा रहे हैं, लेकिन जनता सांसदों के कामकाज का बना रही है एक रिपोर्ट कार्ड। जी हां, आखिरी रिपोर्ट कार्ड। India News भी सभी सांसदों की परख के लिए दो आधार बनाए हैं। पहला है संसद में सांसद का प्रदर्शन, मसलन संसद में उपस्थिति यानी कि अटेंडेंस, प्रश्नों की संख्या, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आस्क्ड, सांसद निधि का उपयोग यानी कि एमपी लैड फंड का कितना इस्तेमाल हुआ, और सांसद के तौर पर विशेष योगदान क्या है। और दूसरा आधार है हमारा ग्राउंड जीरो और टेलीफोनिक सर्वे। इन दोनों पैमानों पर सांसद का स्कोर उसके रिपोर्ट कार्ड का नतीजा बताएगा। जी हां, India News अपने सांसदों का हिसाब किताब दिखाने के लिए लेकर आया है देश का सबसे बड़ा शो MP का रिपोर्ट कार्ड। आज हम आपको दिखाएंगे rajasthan जयपुर नगर के सांसद Ramcharan bohra का रिपोर्ट कार्ड। पिछले दो टर्म से लगातार ramcharan bohra सांसद हैं। वैसे तो इस सीट पर कांग्रेस का कब्जा रहा है, लेकिन दो दशकों से यहां बीजेपी की पकड़ मजबूत हुई है। सांसद के तौर पर ramcharan bohra का काम कैसा है, जनता की समस्याओं का समाधान निकालते हैं या नहीं, इसका रिपोर्ट कार्ड जयपुर संसदीय क्षेत्र की जनता जरूर बना रही होगी। जनता के साथ India News ने भी जयपुर के सांसद का रिपोर्ट कार्ड तैयार कर लिया है। बस थोड़ी देर में आपको दिखाएंगे सांसद ramcharan bohra के रिपोर्ट कार्ड में आखिर लिखा क्या है, पास या फेल। लेकिन पहले देखते हैं MP का रिपोर्ट कार्ड के प्रोड्यूसर गौरी शंकर की ये खास रिपोर्ट।
जयपुर लोकसभा सीट, राजा महाराजाओं का शहर जयपुर, तमाम ऐतिहासिक विरासत को समेटे अपनी राजनीतिक हलचल के लिए भी खास है। देश की राजधानी नई दिल्ली से जयपुर की कम दूरी होने से वहां की हर राजनीतिक गतिविधियों पर देश की नजर होती है। 1989 से लेकर 2019 तक जयपुर लोकसभा सीट पर ज्यादातर बीजेपी का ही कब्जा रहा है। वर्तमान में यहां से सांसद हैं बीजेपी से Ramcharan Bohra.
9 वर्षों में जयपुर में एक कायाकल्प करने का काम डेवलपमेंट के आधार पर हमने काम किया। पिछली बार हमारे डबल इंजन की सरकार थी, इस बार डबल इंजन की सरकार नहीं होने की वजह से कामों में थोड़ी शिथिलता जरूर है राज्य सरकार की वजह से, क्योंकि केंद्र का पैसा आता है वो भी डंप हो जाता है और स्टेट कुछ करना चाहती नहीं है। मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार से केंद्र सरकार की जो योजनाएं, चाहे वो उज्ज्वला को लेकर हमने काम किया हो और लगभग लगभग 25 लाख के से ज़्यादा उज्ज्वला योजना में महिलाओं को गैस का चूल्हा, गैस का सिलेंडर दिलाने का काम किया। अभी जिस प्रकार से कोरोना कालखंड रहा, उस कोरोना कालखंड में 3-3 सिलेंडर मुफ्त में दिलाने का काम किया।
जयपुर लोकसभा सीट से Ramcharan bohra लगातार 2 बार सांसद बने हैं। सबसे खास बात है कि दोनों बार ही अपने विरोधी प्रत्याशी को भारी मतों से Ramcharan bohra ने हराया है। 2024 में भी Ramcharan bohra को टिकट मिलेगा या नहीं कहा नहीं जा सकता, लेकिन जयपुर लोकसभा सीट बीजेपी का गढ़ है। इस सीट के इतिहास को देखें तो 2004 आम चुनाव में बीजेपी से गिरधारी लाल भार्गव यहां से सांसद बने। 2009 आम चुनाव में कांग्रेस से महेश जोशी यहां से सांसद चुने गए। वहीं 2014 में बीजेपी से Ramcharan bohra और 2019 में भी बीजेपी से Ramcharan bohra यहां से सांसद बने। जयपुर संसदीय क्षेत्र में करीब 21 लाख मतदाता हैं। ज्यादातर शहरी इलाका है। जयपुर लोकसभा में 8 विधानसभा क्षेत्र आते हैं। Hawa Mahal, Vidyadhar Nagar, Civil Lines, Kishanpol, Adarsh Nagar, Malviya Nagar, Sanganer, Bagru. Jaipur शहर की जनता ने अब तक 17 आम चुनावों में से 11 बार ब्राह्मण सांसद को चुना है। 3 बार वैश्य और 3 बार राजपूत समाज के प्रत्याशी को सांसद बनाकर संसद में भेजा है। देखते हैं कैसा है इस सीट पर जातिगत समीकरण।
ब्राह्मण 25%, राजपूत 22%, वैश्य 22%, मुस्लिम 10%, जाट करीब 4%, गुर्जर करीब 3%, SC/ST करीब 8% और अन्य जातियों की संख्या करीब 6% है। जयपुर लोकसभा सीट में वैसे तो विकास की रफ्तार दिखती है, rajasthan की राजधानी होने का फायदा है, लेकिन यहाँ की आम जनता तमाम बुनियादी जरूरतों के लिए परेशान भी दिखती है। मसलन शहरी विकास, रोजगार, पलायन, ट्रैफिक जाम, पानी, बिजली, कनेक्टिविटी, आवारा पशु और शहरी कचरे का भी बड़ा मुद्दा यहाँ पर बना हुआ है। 2024 का आम चुनाव जयपुर लोकसभा सीट के लिए काफी अहम है। चुनाव से पहले यहाँ की जनता सांसद ramcharan bohra के काम की परख जरूर कर रही होगी। India News भी सांसद ramcharan bohra की परख के लिए दो आधार बनाए हैं। पहला है संसद में सांसद का प्रदर्शन और दूसरा आधार है हमारा ग्राउंड और टेलीफोनिक सर्वे। इन दोनों पैमानों पर सांसद का स्कोर उसके रिपोर्ट कार्ड का नतीजा बताएगा।
एक वॉक ले लेना,
तो देखते हैं सांसद ramcharan bohra की रिपोर्ट कार्ड में क्या है, पास या फेल।
बस थोड़ा सा इंतजार आपको करना होगा। जयपुर लोकसभा सीट कैसी, क्या है यहां के मुद्दे और जातिगत समीकरण और साथ ही जनता की उम्मीदें क्या क्या हैं। जनता के साथ India News की टीम भी हर सांसद का बना रही है रिपोर्ट कार्ड। आखिर कैसे तैयार होता है आपका अपना ये पसंदीदा शो MP का रिपोर्ट कार्ड। चलिए आपको वो भी दिखाते हैं कि आखिर हमारी टीम MP का रिपोर्ट कार्ड की टीम कितनी मेहनत, शिद्दत और लगन से तैयार करती है आपका अपना पसंदीदा कार्यक्रम MP का रिपोर्ट कार्ड।
दर्ज कर रहे हमारे रिपोर्टर हर संसदीय क्षेत्र में जनता की राय, फोन पर सवालों का जवाब दर्ज कर रही बड़ी टीम, डेटा कलेक्शन और एनालिसिस में जुटी है एडिटोरियल टीम। फिर तैयार होता है MP का रिपोर्ट कार्ड।
जी हां, India News की टीम दिन रात MP का रिपोर्ट कार्ड बनाने में जुटी है। सटीक सर्वे और सटीक विश्लेषण के बाद आप तक पहुंचाता है सांसद का रिपोर्ट कार्ड। और आज बता रहे हैं आपको जयपुर के सांसद Ramcharan bohra के बारे में। जयपुर की जनता कई पैमानों पर सांसद Ramcharan bohra का रिपोर्ट कार्ड बनाने में जुटी है और साथ ही India News भी सांसद की परख के लिए दो आधार बनाए हैं। पहला है संसद में प्रदर्शन और दूसरा आधार है हमारा ग्राउंड और टेलीफोनिक सर्वे। लेकिन पहले देखते हैं सांसद Ramcharan bohra का संसद में प्रदर्शन कैसा रहा है। संसद में किए काम और उनके विशेष योगदान के आधार पर 10 में से कितने नंबर मिल रहे हैं आपके टीवी स्क्रीन पर। संसद में उपस्थिति की बात करें तो Ramcharan bohra करीब 93%, 93% उपस्थित रहे, अटेंड की है उन्होंने। सदन में जयपुर लोकसभा क्षेत्र और देश हित में संसद, जी हां, संसद में सांसद Ramcharan bohra हमेशा सवाल उठाते रहे हैं। 2019 के बाद संसद में Ramcharan bohra ने करीब 80% सवाल पूछे, 80% जो जयपुर और देश के हित से जुड़े रहे। वहीं सांसद निधि की अगर बात करें, जो हर साल एक सांसद को अपने क्षेत्र में विकास करने के लिए, डेवलपमेंटल वर्क के लिए 5 करोड़ रुपए मिलते हैं। सांसद Ramcharan bohra करीब 60% सांसद निधि का उपयोग कर चुके हैं। पिछले 5 साल में जयपुर में किए गए विशेष काम और देश हित में उनके विशेष योगदान अगर देखे जाएं तो करीब 40%, 40% उनका विशेष योगदान है। तो संसद में उपस्थिति, प्रश्नों की संख्या, सांसद निधि खर्च और विशेष योगदान के आधार पर जयपुर के सांसद Ramcharan bohra को 10 में से 6.7 नंबर मिल रहे हैं। 6.7 नंबर मिल रहे हैं, जो काफी अच्छे दिखाई देते हैं। Ramcharan bohra को संसद में किए गए काम को लेकर 10 में से 6.7 नंबर मिले।
तो आपने देखा, जयपुर के सांसद Ramcharan bohra को संसद में प्रदर्शन के आधार पर 10 में से 6.7 नंबर मिले हैं। वहीं जब India News ग्राउंड यानी जयपुर लोकसभा सीट की जनता के मन की बात जानने पहुंचा तो क्या नतीजा निकलकर सामने आ रहा है, चलिए आपको वो भी दिखाते हैं। जयपुर की जनता के दिल में आखिर है क्या।
का कार्यकाल सबसे पहले तो देखिए, पहली बार जब जीते थे तो भारत में जितनी लोकसभा सीटें थी सबसे ज़्यादा मतों से जीतने वाले Ramcharan bohra साहब हमारे जयपुर के सांसद थे। अच्छा, एक बार तो जनता दे सकती है, चलो कोई बात नहीं, दूसरी बार भी उतनी ही भारी मतों से जीतना, तो निश्चित रूप से इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि Ramcharan bohra जी का जो काम है वो बहुत अच्छा है, व्यवहार भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे तरीके से मिलते हैं, बात करते हैं, हर कार्यकर्ता को बराबर का सम्मान देते हैं।
हमारे क्षेत्र में काफ़ी काम हुआ। सांसद के जो अंतर्गत जो काम आते हैं उसमें उन्होंने कोई कमी नहीं रखी है। जितना अधिक से अधिक जो फंड दे सकते हैं और जितनी वो सेवाएं दे सकते हैं उन्होंने अच्छा काम किया है।
हाँ, उनसे मिलते हैं, हमसे बातचीत होती है, अच्छा लुक रहता है, कोई बात की परेशानी नहीं आती है, अच्छा काम होता है हमारे संसद में।
महिलाओं के क्षेत्र में मैं यहाँ पे आपको ये कहना चाहूँगी कि Ramcharan bohra जी का व्यक्तित्व भी ऐसा है कि हम महिलाएं उनके पास जब भी पहुँची अपनी किसी भी समस्या को लेके, तो आप ये देखिए कि हमें ऐसा लगा ही नहीं कि हमारे वो सांसद हैं। हम।
सांसद महोदय के नाम पे तो एक गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज हो जानी चाहिए कि हमारे सांसद महोदय जी आखिर गायब कहाँ हैं। जब कोरोना जैसे समय पे इस देश की जनता को, जयपुर की जनता को सांसद महोदय थी तब वो नदारत थे। जब महंगाई के नाम पर सांसद महोदय की जरूरत थी तब वो नदारत थे। जब ERCP के मुद्दे पर सांसद महोदय की जरूरत थी तब वो नदारत थे। तो जयपुर के अंदर जो सांसद महोदय Ramcharan bohra जी है वो यहाँ पर उपस्थित ही नहीं रहते हैं, तो विकास की बात करना तो संभव ही नहीं है।
क्योंकि जैसे कि rajasthan ने 25 सांसद अपने दिए हैं और लोग भी जानते हैं कि 25 सांसद अपनी बात नहीं उठा पा रहे हैं, चाहे वो ERCP का मुद्दा हो या चाहे किसी भी तरीके का मुद्दा हो। 25 सांसद यहीं बैठे हैं, अपन मान के चल सकते हैं कि इस बार तो बाइट तो है, मतलब ये मुश्किल ही चलेगा, मोदी फैक्टर मुश्किल ही काम करेगा।
देखिए, फ़िलहाल जो वर्तमान में स्थिति है वो फ़िलहाल बहुत ही चिंताजनक है, क्योंकि बीजेपी सरकार द्वारा जो सांसद चुने गए हमारे rajasthan प्रदेश से, खास तौर से मैं मेरे सेक्टर की बात करूँ ना तो उनका यहाँ पे कोई परिचय है, जिस प्रकार से कोई व्यक्तिगत उन्होंने कार्य या अपने सांसद कोटे से कोई यहाँ पे जनता के लिए भलाई के लिए काम किया हो या जनहित के प्रति कोई काम किया हो।
तो जैसा आपने देखा, संसद में किए गए काम पर सांसद Ramcharan bohra को 10 में से 6.7 नंबर मिले हैं। लेकिन क्या सिर्फ इसी नंबर पर वो पास माने जाएंगे?
ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि जनता के रिपोर्ट कार्ड पर ही हार और जीत का फैसला होगा। India News के सर्वे में कुछ सवाल पूछे गए हैं और उन सवालों का जवाब जयपुर की जनता ने खुले दिल से दिया है। हजारों लोगों से बात करने के बाद देखिए जनता का फैसला क्या निकलकर सामने आया है। ग्राउंड जीरो पर हमारे सवालों का क्या जवाब जयपुर की जनता दे रही है, आइए देखते हैं। पहला सवाल आपके टीवी स्क्रीन पर, क्या aapke saansad क्षेत्र में रहते हैं? हाँ कहने वाली जनता है 55%, नहीं कहने वाली जनता है 40% और पता नहीं 5%। क्या आप अपने सांसद के कामकाज से खुश हैं? हाँ कहने वाली जनता है 65%, नहीं कहने वाली 30% और पता नहीं यानी don't know 5%। तीसरा सवाल, क्या पार्टी के आधार पर आप वोट देंगे? हाँ कहने वाली जनता है 55%, नहीं कहने वाली 35% और पता नहीं 10%। चौथा सवाल, क्या उम्मीदवार के नाम पर आप वोट देंगे? हाँ कहने वाली जनता है 70%, नहीं कहने वाली 20% और पता नहीं 10%। छठवां पांचवां सवाल, मौजूदा सांसद की जगह उम्मीदवार बदला जाए? हाँ कहने वाली जनता है 35% और नहीं वाली 55%, पता नहीं 10%। छठवां सवाल, 2024 आम चुनाव में क्या मोदी फैक्टर करेगा काम? हाँ कहने वाली जनता है 65%, नहीं कहने वाली 20% और पता नहीं 15%। सातवां और आखिरी सवाल, 2024 चुनाव में क्या मौजूदा सांसद को आप वोट करेंगे? हाँ कहने वाली जनता है 65%, नहीं कहने वाली 25% और पता नहीं 10%। जी हाँ, जयपुर की जनता के दिल में क्या है यह हमने आपको अपने सवालों में पूछे गए जवाब के प्रतिशत को बताया। जयपुर के विकास में ramcharan bohra के योगदान की लोग तारीफ कर रहे हैं। क्षेत्र में भी लोगों के बीच रहते हैं, विकास के काम की रिपोर्ट हमेशा लेते रहते हैं। जयपुर की जनता साफ कह रही है कि वो 2024 में उम्मीदवार बदलना नहीं चाहती, लेकिन कई वायदे जो चुनाव के वक्त किए गए थे उन वादों को पूरा नहीं किया गया है। वैसे जयपुर में भी मोदी फैक्टर को लोग अहम मान रहे हैं, तो ग्राउंड में किए गए काम के आधार पर जयपुर की जनता सांसद ramcharan bohra को 10 में से 6.8 नंबर दे रही है। 10 में से 6.8 नंबर।
अब जानते हैं सांसद Ramcharan bohra के आखिर रिपोर्ट कार्ड में जनता ने लिखा क्या है। पास या फेल। संसद में किए गए काम जैसे सदन में उपस्थिति, प्रश्नों की संख्या, सांसद निधि का उपयोग और विशेष योगदान पर सांसद को 10 में से 6.7 नंबर मिले हैं। वहीं जयपुर संसदीय क्षेत्र में जनता से जो सवाल पूछे गए, इस आधार पर 10 में से 6.8 नंबर मिले हैं। और अगर दोनों कामों को मिला दिया जाए, यानी कि दोनों नंबरों को मिला दिया जाए, तो सांसद Ramcharan bohra जनता की उम्मीदों पर खरे और सटीक उतर रहे हैं। जी हां, जयपुर की जनता ने सांसद Ramcharan bohra के रिपोर्ट कार्ड में लिख दिया है पास। जी हां, Ramcharan bohra को जयपुर की जनता ने किया है पास। जी हां, आखिरकार जनता की नजर में अच्छे नंबरों से पास हुए हैं Ramcharan bohra. तो जयपुर लोकसभा क्षेत्र में हजारों लोगों से बात करने पर यह आंकड़ा India News अपने दर्शकों तक पहुंचा रहा है। महिला, पुरुष, किसान, मजदूर, स्टूडेंट, कारोबारी से लेकर हर धर्म और जाति के लोगों से बात करने के बाद ये दिलचस्प आंकड़ा निकलकर सामने आया है। हमारी टीम सटीक सर्वे के साथ सटीक विश्लेषण के बाद ये आंकड़ा अपने दर्शकों यानी कि आप तक पहुंचाती है। और आज जयपुर के सांसद पास दिखाई दे रहे हैं, लेकिन चुनाव के वक्त वोटिंग पैटर्न कब बदल जाए कोई नहीं जानता। MP के रिपोर्ट कार्ड में आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर दिखाएंगे एक और सांसद महोदय का रिपोर्ट कार्ड। फिलहाल MP का रिपोर्ट कार्ड की टीम के साथ नमस्कार।